Hello everyone, I hope आप सबकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी। एंड आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपके साथ सेंसस 2011 के Uttarakhand को लेकर जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उन सभी क्वेश्चंस को डिस्कस करूंगा। इस वीडियो को अगर आप लास्ट तक देख लेते हैं तो जितने भी सेंसस के क्वेश्चंस आपके आगामी परीक्षाओं में आएंगे उन सभी का करेक्ट आंसर आप मार्क करने में सक्षम होंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखें, हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें एंड हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन करें जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ऑलराइट, तो चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की, जहां पे मैं सेंसस 2011 के Uttarakhand के most important questions and UKPSC pattern पे मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस जो हैं Uttarakhand के वो आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूं। तो लास्ट तक बने रहिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए एंड फेलो एस्पिरेंट्स के साथ भी शेयर करिए। चलिए देखते हैं पहला प्रश्न। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार जनसंख्या घनत्व के संबंध में Uttarakhand का भारत में क्या स्थान है? अब देखिए, जनसंख्या घनत्व यानी कि पॉपुलेशन डेंसिटी की यहाँ पे बात हो रही है। अगर हम नेशनल पॉपुलेशन डेंसिटी की बात करें 2011 सेंसस के अकॉर्डिंग तो वो है आपकी 382, ठीक है, इंडिया की 382 है, बट Uttarakhand की क्या है? Uttarakhand की आपको याद रखनी है 189। इस पे क्वेश्चन पूछा गया है एंड क्या पता फिर से पूछा जाए। अब यहाँ पे पूछा था Uttarakhand का स्थान क्या है जनसंख्या घनत्व के देखते हुए, तो आंसर इसका हो जाएगा ट्वेंटी फिफ्थ, यानी कि ऑप्शन ए। नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन टू पे। Uttarakhand के निम्न जनपदों को उनकी साक्षरता प्रतिशत के अनुसार आरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। आरोही क्रम यानी कि असेंडिंग ऑर्डर, छोटे से बड़ा, कम से ज्यादा पॉपुलेशन की तरफ हमें अरेंज करना है। ऑप्शंस में बाद में आऊंगा, बट पहले आपको कुछ इंपॉर्टेंट जानकारियां दे देता हूं साक्षरता दर से रिलेटेड, जिससे जितने भी क्वेश्चंस आपके लिटरेसी के ऊपर आए आप सभी का राइट आंसर अपने एग्जाम में मार्क कर पाए। देखिए, Uttarakhand की अगर रैंक देखें literacy wise as per census 2011 that is seventeenth. बिल्कुल नोट डाउन कर लें, जो भी मैं चीजें बता रहा हूँ साथ साथ नोट करते हुए चलें। जो लिटरेसी परसेंटेज है Uttarakhand का दैट इज 78.82%, ठीक है, एक बार जरूर नोट डाउन कर लें, इस पे सेपरेटली क्वेश्चन आता है। 78.82% is the literacy percentage of Uttarakhand as per census 2011। Male literacy female literacy कितनी कितनी है? Female literacy is 70%, 70.00 and male literacy is 87.4%। तो 78.82 overall literacy rate, male 87.4, female 70%। ये आप याद कर लें, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Now considering the districts, maximum literate and minimum literate district कौन कौन सा है? मैक्सिमम आपका हो गया देहरादून, दून लिख देता हूँ यहाँ पे, एंड मिनिमम आ गया आपका यूएस नगर, ठीक है। ऐसी अगर मैं बात करूँ इंडिविजुअली फीमेल्स की, मैं बात करूँ फीमेल्स में मोस्ट लिटरेट आपका आ जाएगा Dehradun again, and minimum literacy कहाँ है आपकी? मिनिमम फीमेल लिटरेसी, इस पे भी क्वेश्चन कई बार पूछा गया है दोनों पे, maximum is in Doon and minimum is in Uttarkashi, तो इसको भी आप याद कर लें बहुत ध्यान से। अब देखिए मेल्स पे ऐसा क्वेश्चन अभी तक जहां तक मैंने क्वेश्चन देखे हैं ऐसा क्वेश्चन नहीं पूछा गया है, इसलिए maximum literacy amongst males is found in which district? Not Dehradun, but the answer is Rudraprayag. Very very important, ये नोट डाउन कर लें। And minimum literacy among the males is found in which district? That is Haridwar, जहाँ की पॉपुलेशन हमारी Uttarakhand में हाईएस्ट है एज पर सेंसस 2011। तो जितने भी फैक्ट्स मैं आपको बता रहा हूँ इन सभी को नोट डाउन करते हुए चलें, आपको आगामी जितने भी क्वेश्चन हैं उनमें काफ़ी हद तक इससे मदद मिलेगी, जैसा कि आप देखेंगे आगे आगे जैसे हम इस वीडियो में बढ़ेंगे।
यहाँ पे क्वेश्चन पूछा था निम्न जनपदों को उनकी साक्षरता प्रतिशत के अनुसार आरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। मैंने सबसे पहले आपको बता दिया मैक्सिमम जो लिटरेट डिस्ट्रिक्ट है हमारा that is Dehradun and minimum is Udham Singh Nagar. अब मिनिमम उधम सिंह नगर है, फिर उसके बाद हमारा आता है हरिद्वार, मतलब सेकंड मिनिमम कौन सा है? हरिद्वार। तो एक ही ऑप्शन ऐसा है, hence your answer to this would be option B. Moving on to the next question, 2011 की जनगणना के अनुसार Uttarakhand राज्य की जनसंख्या की वृद्धि दर, दशकीय वृद्धि दर यानी कि डेकेडल ग्रोथ रेट पर कितनी है? This is 18.81%। अब इसी से रिलेटेड बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको बता रहा हूँ, नोट डाउन कर लीजिए, बहुत बार एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। जब हम दशकीय वृद्धि दर की बात करते हैं यानी कि डेकेडल ग्रोथ रेट की बात करते हैं, तो इसमें मैक्सिमम डेकेडल ग्रोथ रेट जो हुई है Uttarakhand की is in which district? US Nagar. And ये एक ऐसा डिस्ट्रिक्ट है जहाँ की ट्राइबल पॉपुलेशन भी हाईएस्ट है, यानी कि tribal population of Uttarakhand is highest in which district, that is again US Nagar. तो maximum decadal growth rate US Nagar में। ऋणात्मक यानी कि नेगेटिव डेकेडल ग्रोथ रेट कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट्स में रही? दो डिस्ट्रिक्ट थे आपका, पौड़ी एंड अल्मोड़ा। सबसे कम कहाँ रही? सबसे ज़्यादा उधम सिंह नगर में, सबसे कम रही आपकी पौड़ी में, ठीक है। तो ये आ, ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हो गए आपके डेकेडल ग्रोथ रेट को लेके। 18.81% is the decadal growth rate. जनसंख्या 2011 के अनुसार Uttarakhand में सबसे कम जनघनत्व वाला जिला कौन सा है? यानी कि ये पूछ रहा है आपका मिनिमम पॉपुलेशन डेंसिटी वाला जिला कौन सा है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्या पता डायरेक्टली ये क्वेश्चन पूछा जाए आपकी आगामी आर ओ आर ओ या ई ओ परीक्षा में। Minimum population density is in your Uttarkashi district. Next, जनसंख्या रिपोर्ट 2011 के अनुसार Uttarakhand के किस जिले में प्रति हजार पुरुष पर महिलाओं की संख्या सबसे अधिक है? देखो प्रति हजार पुरुष पर महिलाएं, यानी कि बात कर रहा है ये किसकी, आपकी लिंग, लिंग अनुपात की, यानी कि सेक्स रेशियो की यहाँ पे बात हो रही है। अब सेक्स रेशियो से कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपको यहाँ पे बता देता हूँ रिलेटेड। Uttarakhand की जो अगर हम सेक्स रेशियो के बेसिस पे रैंक देखें as per census 2011 that is thirteenth, ये याद रखना थर्टींथ रैंक है Uttarakhand की सेक्स रेशियो के अकॉर्डिंग, ठीक है। सेक्स रेशियो ऑफ इंडिया कितना था? इंडिया का sex ratio as per census 2011 that was 943। Uttarakhand का कितना है? 20 ज़्यादा, यानी कि 963। ऐसे ही एक होता है सेक्स रेशियो, एक होता है child sex ratio, child sex ratio तो Uttarakhand का चाइल्ड सेक्स रेशियो क्या है as per census 2011, very very important question पूछा जा सकता है। दिस इज 890, इसको भी याद कर लें आप लोग। ऑलराइट, तो एक बार फिर से आपको बता देता हूँ, डिस्ट्रिक्ट की अगर हम बात कर लें, मैक्सिमम जो आपका लिंग अनुपात है यानी कि maximum sex ratio is noticed in the district of Almora and this is per thousand females there are 1139 males maximum. अब मिनिमम कहाँ है? मिनिमम आप देख लेंगे, minimum is in Haridwar. Haridwar के बाद सेकंड मिनिमम का है? Dehradun, and then it is Udham Singh Nagar. इसी पे क्वेश्चन आया था अभी जब आपका एनवायरनमेंट सुपरवाइजर का पेपर हुआ, वहां पे हरिद्वार ऑप्शन में नहीं था, देहरादून और उधम सिंह नगर ऑप्शन में था। स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो गए, बहुत सारों ने उधम सिंह नगर आंसर मार्क कर दिया, बट नहीं, आंसर तब हो जाएगा आपका Dehradun. So minimum 3 districts as per sex ratio are Haridwar, then Dehradun, then Udham Singh Nagar. Alright, so this is the sequence जो आपको याद करके एग्जाम में जाना है। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार Uttarakhand में सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? That is Dehradun.
Uttarakhand में पुरुष साक्षरता ऊपर ही मैंने डिस्कस करी है अभी 87.4, 78.82 ओवरऑल एंड 70% फॉर वुमेन। सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला, this is again Dehradun which is option B. अभी ऊपर मैंने डिटेल में डिस्कस किया था। देश की आबादी कितना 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 प्रतिशत Uttarakhand में निवास करता है, this is 0.83%। महिला साक्षरता this is 70%, option B. गणना, जनगणना के अनुसार साक्षरता की दृष्टि से Uttarakhand का देश में कौन सा स्थान है? देखिए साक्षरता की दृष्टि से अभी जब ऊपर डिटेल में आपको बता रहा था परसेंटेज वाइज तो बताया था 17, hence your answer is option A. सर्वाधिक एवं सबसे कम महिला साक्षरता वाला जिले, मैं सबसे कम बताया था Uttarkashi, maximum is Dehradun, hence your answer is option A. लिंग अनुपात की दृष्टि से क्या रैंक हो जाएगी, अभी ऊपर ही डिस्कस कर रहा था, this is thirteenth, very very important. 2011 के अनुसार किस जनपद में सबसे कम प्रतिशत शिक्षित है, यानी कि लिटरेसी सबसे कम कहाँ है, उधम सिंह नगर में। आबादी न्यूनतम है, यानी कि मिनिमम जो पॉपुलेशन है that is found in Rudraprayag, maximum is in Haridwar. औसत साक्षरता दर this is 78.82 which is option C. औसत जनसंख्या घनत्व 159 व्यक्ति वर्ग किलोमीटर था 2001 में, 2011 में कितना हो गया population density, this is 189। Maximum population density is noticed in Haridwar, where it is minimum is observed in Uttarkashi. 2001 से 11 के दौरान नकारात्मक जनसंख्या वृद्धि कहाँ दर्ज करी गई? Decadal growth rate, negative decadal growth rate की बात कर रहा है, तो मैंने ऊपर भी बताया था Pauri Garhwal and your Almora. Next question, Uttarakhand राज्य के सर्वाधिक जनसंख्या 2011 वाले चार घटते क्रम में है, यानी कि डिसेंडिंग ऑर्डर में लगाने maximum to minimum population as per census 2011। आप सभी को पता है जो है हमारा सबसे ज़्यादा तो हरिद्वार की है, मिनिमम रुद्रप्रयाग की है। तीन ऐसे डिस्ट्रिक्ट हैं, थ्री डिस्ट्रिक्ट्स आर सच जिनकी 10 लाख से ग्रेटर देन 10 लाख पॉपुलेशन है। एंड मैं आपको क्रम में ही बता रहा हूँ, एक सबसे पहले आता है आपका हरिद्वार, देन आता है देहरादून, देन आता है उधम सिंह नगर। यही तीन ऐसे डिस्ट्रिक्ट हैं जिनकी 10 लाख से ज़्यादा है। इस पर भी क्वेश्चन आ सकता है, जैसा कि आप आगे भी अभी देखेंगे। बट क्वेश्चन था आपको लगाना है डिसेंडिंग ऑर्डर में, then Haridwar, Dehradun, Udham Singh Nagar and Nainital. Hence your correct answer is option A. जनसंख्या वृद्धि दर ऋणात्मक रही, this is both Almora and Pauri, यहाँ पे अल्मोड़ा है, so answer would be option A. Uttarakhand का सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला ऑफकोर्स हरिद्वार। औसत लिंग अनुपात दिस इज 963, मैंने बताया शिशु लिंग अनुपात यानी कि चाइल्ड सेक्स रेशियो 890, इस पे भी क्वेश्चन आ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस जिले की जनसंख्या सबसे कम है? This is your Rudraprayag which is option A. ये बहुत एक इंपॉर्टेंट एंड बहुत ही अच्छा क्वेश्चन मुझे लगता है, रक्षक के पेपर में पूछा गया था कुछ महीने पहले जो हुआ था Uttarakhand में, ukpsc ने कराया था। I think this is one of the best questions that has been asked on census so far. Question है 2011 की जनसंख्या के अनुसार Uttarakhand की ग्रामीण शहरी जनसंख्या का प्रतिशत अनुपात है, दिस इज 69.76 एंड 30.24, ठीक है, ग्रामीण शहरी, this is the answer is option C. अब ये जो लास्ट क्वेश्चन मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ, दिस इज Uttarakhand राज्य में जनगणना 2011 के संदर्भ में निम्नलिखित किस जिले की जनसंख्या 10 लाख से अधिक नहीं है? मैंने बताया तीन डिस्ट्रिक्ट्स की 10 लाख से ज्यादा अधिक है, that is in sequence Haridwar, Dehradun, Udham Singh Nagar, ठीक है। तो यहाँ पे तीन तो ऑप्शंस हैं, जो option C your Nainital is the option जिसकी पॉपुलेशन 10 लाख से ज़्यादा नहीं है, this is 9 lakh something. So with that we come to the end of this video. Hope you like the video. मैंने मैक्सिमम फैक्ट्स आपके साथ जो इंपॉर्टेंट है from examination point of view वो डिस्कस कर लिए हैं। Do subscribe to our channel and इसी तरह की वीडियोस आपको आगे भी मिलती रहेंगी, जिससे आपको आपके एग्जाम्स में काफ़ी फायदा मिलेगा। All right aspirants, all the best, keep learning.